भगवान श्री राम भक्त hanuman को कौन नहीं जानता। रामायण के अनुसार भगवान राम ने hanuman को अमरता का वरदान दिया था, जिससे वो हर युग में अधर्म को परास्त कर धर्म की स्थापना कर सके। आज हम आपको हमारे इस लेख द्वारा Hanuman Ji Ke Alag Alag नामों के बारे में जानकारी देंगे कि कैसे उनके इतने अलग अलग नाम पड़े। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा मारुति। Hanuman Ji का जन्म एक वानर के रूप में हुआ था, जिनके पिता वानर राज केसरी और माता अंजनी थी। इन दोनों ने Hanuman Ji के बचपन का नाम मारुति रख दिया, जो कि Hanuman Ji का असली नाम है। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा अंजनी पुत्र। Hanuman Ji को अपनी माता अंजनी से काफी लगाव और प्रेम था। यही कारण है कि Hanuman Ji अपनी माता को छोड़कर गुरुकुल पढ़ने नहीं जाना चाहते थे। Hanuman Ji का नाम अंजनी पुत्र उनकी मां के नाम पर पड़ा। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा hanuman। hanuman के नाम के पीछे एक अनोखी पौराणिक कथा है। जब बचपन में मारुति ने सूरज को पका हुआ फल समझकर खा लिया था, तब सारे संसार में अंधेरा छा गया था। सारे देवगण आकर मारुति से विनती करने लगे कि वह सूरज को उगल दे, लेकिन बाल मारुति ने ऐसा नहीं किया। इसी वजह से भगवान इंद्र क्रोधित होकर मारुति के हनु यानी ठोड़ी पर शस्त्र वज्र से वार कर दिया। इस प्रहार से मारुति की ठोड़ी टूट गई। बस इसी घटना के बाद से मारुति का नाम hanuman पड़ गया। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा केशरी नंदन। Hanuman Ji का जन्म एक बहुत ही शूरवीर, दयालु वानर राज महाराज केसरी के यहाँ हुआ, इसलिए Hanuman Ji का नाम उनके पिता के नाम पर केसरी नंदन पड़ा। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा पवन पुत्र। Hanuman Ji की माता का नाम अंजनी और पिता का नाम केसरी था, लेकिन फिर भी उन्हें पवन पुत्र के नाम से जाना जाता है। इससे जुड़ी भी एक रोचक कथा है, जिसके अनुसार माता अंजनी ने अपनी तपस्या से वायुदेव के प्रसन्न किया था और वायुदेव ने माता अंजनी को पुत्र प्राप्ति का वरदान दिया। वायुदेव के आशीर्वाद से ही केसरी और अंजनी को पुत्र की प्राप्ति हुई। वायुदेव के आशीर्वाद से जन्म होने के कारण ऋषि मुनियों ने मारुति को वायुपुत्र और पवनपुत्र जैसे नाम दिए। Hanuman Ji का नाम कैसे पड़ा बजरंग बली। Hanuman Ji वज्र को धारण करने वाले हैं और उनका बलवान शरीर भी वज्र की तरह मजबूत होने के कारण उन्हें बजरंग बली कहने लगे। बाद में यह बजरंग बली वज्र और अवधि के कारण बजरंग बली हो गया। सामान्य भाषा में बजरंग बली भी एक अच्छा नाम है। Hanuman Ji की गदा का नाम क्या है? Hanuman Ji बाएं हाथ अपने गदा को धारण करते थे, इसलिए इनके गदा को वामहस्तगदायुक्तम कहा जाता है। लेकिन Hanuman Ji के गदा के नाम का जिक्र कहीं भी नहीं हुआ है। Hanuman Ji का जन्म कौन से सन में हुआ था? ज्योतिषियों की गणना के अनुसार Hanuman Ji का जन्म एक करोड़ पिचासी लाख अट्ठावन हजार एक सौ बारह वर्ष पहले चैत्र पूर्णिमा को मंगलवार के दिन चित्रा नक्षत्र व मेष लग्न के योग में सुबह छह बजकर तीन मिनट पर हुआ था। Hanuman Ji पृथ्वी पर कब तक रहेंगे? रामायण के अनुसार Hanuman Ji को धर्म की रक्षा के लिए अमरता का वरदान मिला था।